हेलो दोस्तों, welcome to cybertech और मैं हूं आपका दोस्त ejazshah. फ्रेंड्स, बात करेंगे एक ऐसे टॉपिक पर जो कि आपके लिए समझना बहुत ज़रूरी है और उसकी इम्पोर्टेंस को समझना बहुत ज़रूरी है। मतलब इम्पोर्टेंस अलग, वो टॉपिक अलग, ठीक है। तो मेरा ख्याल है कि आप वीडियो को ज़रूर देखेंगे। बात यह है कि उससे पहले आपके लिए एक और चीज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और कमेंट कर दें और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थोड़ा सा काम मैंने कहा है, इसके लिए आपको जस्ट एक मिनट मेरा ख्याल है कि अपना लगा देना है। जस्ट एक मिनट ही लगेगा और मेरा काम हो जाएगा, आपका भी हो जाएगा। तो पॉसिबल है आप कर दें। वेल, अपने टॉपिक पर चलते हैं। तो सबसे पहले जो चीज़ है जो आप थोड़ा यहाँ पर देख लें कि टॉपिक क्या है, ठीक है, वो दोस्तों ये है कि Binance's BNB chain introduces Layer two testnet powered by optimism. अब इसका मतलब क्या है, अब ये इसको हम यहाँ से हटा देते हैं। बात यह है फ्रेंड्स कि BNB का प्राइस इस वक्त आप देख सकते हैं जो कि चल रहा है $240 पर। अब इसने जो ऑलमोस्ट हाई बनाया हुआ है वो है मेरा ख्याल है कि कोई $700 तक का, ठीक है, 2021 के मेरा ख्याल है, बल्कि 2021 के अर्ली डेज़ के अंदर जो पंप आया था वहाँ पर इसने वो बनाया था। सेकंड जो पंप आया था अक्टूबर के अंदर, उसने मतलब या उसमें मेरा ख्याल है कि ये $600 तक गया, 700 तक नहीं जा पाया। वेल, तो मैं ये नहीं कह रहा कि इसका प्राइस जो है वो $700 तक चला जाएगा या $1000 तक चला जाएगा, और ये वीडियो मैंने इसलिए बनाया। मैंने वीडियो बनाया इसकी टेक्नोलॉजी को लेकर, इसकी यूटिलिटी को लेकर। मतलब बहुत सारे लोग इसको सिर्फ इस तरह से देखते हैं कि BNB एक Binance जो कि एक्सचेंज है, दुनिया की वर्ल्ड्स टॉप मोस्ट एक्सचेंज है, उसका एक कॉइन है। अगर उसके साथ कुछ होता है, मतलब Binance के साथ कुछ होता है, तो फिर मतलब BNB जो है वो ज़ीरो हो सकता है या ये वो इस तरह की चीज़ें हैं। Binance की खुद की यूटिलिटी, BNB की खुद की यूटिलिटी या Binance के ecosystem को मैं थोड़ा आपको यहाँ पर समझाऊंगा और हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये आपके लिए कितना क्रेडिबल जो कॉइन बन सकता है या कितना ज़रूरी कॉइन है। आपकी इन्वेस्टमेंट टॉप के कॉइन्स में होनी चाहिए, उनमें से एक जो है वो BNB भी है। तो बात यह है कि जैसे ही क्रिप्टो मार्केट का स्टार्टअप हुआ तो 7 ट्रांजैक्शंस पर सेकंड जो है वो बिटकॉइन कर सकता था, और ये बात है 2009 की। उसके बाद इथेरियम आया तो इथेरियम ने उसको डबल कर दिया और इथेरियम ने सोचा कि हमने बड़ा मार्का जो है वो तय कर लिया, हमने बड़ी जंग फतेह कर ली है। लेकिन शायद उनको उस वक्त इस चीज़ का एहसास नहीं था जो कि इस वक्त है, और वो ये है कि इस वक्त फ्रेंड्स जितनी यूटिलिटी क्रिप्टो कॉइन्स की है जो कि मतलब ट्रांजैक्शन मतलब होती हैं, तो स्पीड भी उतनी ही चाहिए। अब स्पीड का और फीस का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक है। जब स्पीड कम होगी, जितनी ही ट्रांजैक्शन स्पीड कम होगी, उतना ही फीस ज़्यादा मतलब कस्टमर्स को या जो कि होल्डर्स हैं या जो ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, बाय एंड सेल कर रहे हैं, उनको भरनी पड़ जाती है। तो वहाँ से एक साइकोलॉजी बनती है कि हम चूज़ करते हैं। फॉर एग्जांपल इथेरियम में अगर फीस बहुत ज़्यादा लगती है तो बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो कि इथेरियम पर या उसकी चेन पर जाकर ट्रेड ही नहीं करते, ठीक है। मतलब पेनकेक स्वैप को वो ज़्यादा यूज़ करते हैं और यूनिस्वैप को कम। बहुत सारे यूज़र ऐसे हैं। अब फॉर एग्जांपल मुझे टेन डॉलर का कोई मीम कॉइन बाय करना है तो मैं किस तरह से इथेरियम पर जाकर बाय करूंगा, क्योंकि इथेरियम मुझे जो है वो फीस ही बहुत ज़्यादा भरनी पड़ जाएगी वहाँ पर, ठीक। तो ये प्रॉब्लम सामने आई है। अब Binance की जो स्पीड है वो इथेरियम से ज़्यादा थी और फीस भी कम थी, मतलब एक वक्त तक ये सीन रहा। लेकिन जैसे ही Layer 2 के सोल्यूशन आए, लाइक जो ये पॉलीगॉन है, ठीक है, उसके बाद अब शिबारियम आ रहा है, तो ये इस तरह के जो सोल्यूशंस आए तो उन्होंने क्या किया कि इथेरियम पर ही जो टोकन है उनमें मतलब ट्रांजैक्शन जो है वो सस्ती भी कर दी, एक तरह से मतलब सारा काम कर दिया। तो Binance ने इस चीज़ को मतलब समझना शुरू कर दिया और वो लग गया अपने काम में। अब यहाँ पर इन्होंने testnet जो है वो लॉन्च कर दिया है, इसको रिलीज़ कर दिया है, testnet इनका चल रहा है और ये लेकर आए हैं optimism पर। बड़ी बात है, ठीक है। अच्छा, optimism जो है वो खुद इथेरियम की जो वर्चुअल मशीन है उसको यूज़ करता है। अब ये देखिए किस तरह से कॉम्बिनेशन बन रहा है। ये कॉम्बिनेशन बनाकर Layer 2 प्रोटोकॉल बना रहे हैं खुद Binance वाले अपना ही, ठीक है, जो कि मतलब इनको और आपको और मुझे हम सबको हेल्प करेगा किन चीज़ों में कि हमारी ट्रांजैक्शन जो है वो बहुत ही जल्द हो जाए, दूसरा ये कि चीप भी हो जाए। अभी इस वक्त क्या होता है कि Binance की जो चेन है वहाँ पर जब हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो कोई ऑलमोस्ट टेन सेंट का हमें जो है वो फीस भरना पड़ता है वहाँ पर। कभी कभार अगर रश है तो ज़्यादा भी भरना पड़ सकता है, कभी चार सेंट, कभी दस सेंट, कभी बारह सेंट, मतलब ये छः सेंट सात सेंट तक यहाँ तक चलता रहता है। जैसे ही ये आ जाएगा मेरा ख्याल है तो ये फ़ीस और भी कम हो जाएगी। अब मैं ये नहीं कहता कि ये वन सेंट हो जाएगी या ये बिल्कुल ज़ीरो हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर आपको एक चीज़ बताता चलूँ। अब ये देखें कि कितनी यहाँ पर ट्रांजैक्शंस होती हैं, बहुत ज़्यादा होती हैं। ये थर्ड बड़ी blockchain है after Ethereum, Tron and then आ जाता है ये BNB का BSC scan, ठीक है। अब शिबा स्वैप जो है वहाँ पर तकरीबन एक से दो सेंट आपको फीस पड़ती है, वो भी Layer 2 है। ये Layer 2 बना रहे हैं तो अब जाहिर सी बात है ये एक मुकाबले की सूरत में आ रहे हैं कि कम से कम मतलब इनकी भी जो फीस है वो एक से दो सेंट मतलब तक हो, ज़्यादा ना हो, दस दस सेंट तक, मतलब दस सेंट शायद अमेरिकन्स के लिए या वो लोग जो यूरोपियंस हैं उनके लिए तो ज़्यादा ना हो, लेकिन अगर हमारी करेंसीज़ के अंदर देखा जाए तो ये 10 सेंट भी बहुत ज़्यादा कभी कभार लगते हैं कि यार ये बिला वजह जो है ना वो मतलब बहुत सारे लोग जो है वो ट्रांजेक्शन मतलब हम लोग करते रहते हैं, ठीक है। तो 10-10 सेंट कर करके हमें अगर मतलब ये 100 सेंट भरने पड़ गए तो एक डॉलर हमारा गया है, और एक डॉलर दे देना आसान काम नहीं है, बिला वजह बंदा क्यों दे। यही एक्चुअली काम था क्रिप्टोज़ का। वेल, तो अब यहाँ पर ये सारा सीन आपको समझ में आ गया कि ये अपने सिस्टम को किस तरह से एक्सपेंड कर रहा है या फ्यूचर में क्या करने जा रहा है Binance. अभी रिसेंटली एसईसी ने जो इनको सू किया, उसके बाद इसकी प्राइस ने अच्छा खासा जो है वो डिप मारा। उसके बाद फियर आ गया मार्केट के अंदर, यार इसमें हमारे पैसे लगे हुए उनका क्या होगा, या निकाल लें, ये हुआ वो हुआ। लेकिन मेरा ख्याल है कि ये आप लोगों के लिए जो कि अभी से मार्केट के अंदर मौजूद है, हमारी वीडियोस देख देख कर आप लोगों को चीज़ों के बारे में पता चलता है, तो मैं समझता हूँ कि हमारे पास ये मौका है कि इनकी इन चीज़ों के अंदर इस तरह की जो कॉइन्स हैं इनके अंदर हम इन्वेस्टमेंट करें। पहली बात तो यह है कि Binance एज एन एक्सचेंज भी कहीं नहीं जा रहा, ये इधर ही रहेगा। इतना बड़ा एक्सचेंज है कि ये सब कुछ करके मतलब अपनी जो मतलब एग्जिस्टेंस है वो जारी रखेंगे, नंबर वन। नंबर टू, अगर एसईसी इसके साथ यूएस के अंदर कुछ करता भी है तो उसका असर इंडिया में या पाकिस्तान में या बांग्लादेश में या फिर जो है वो नेपाल के अंदर क्या पड़ने वाला है, कोई नहीं, आई थिंक सो। मतलब ये तो यहाँ पर तो उसका असर तब आएगा ना जब हमारी जो सरकारें हैं वो उस पर कोई एक्शन लें। अभी तक तो ऐसा कुछ नज़र नहीं आ रहा। मतलब यह है कि कुछ टैक्स वगैरह रखेंगे और भाई अपना काम चलाओ, साडा भी काम चलाओ, ठीक है, इस तरह से चलता रहेगा। तो यहाँ पर पैसे लगाना, बीएनबी के अंदर पैसे लगाना, मेरा ख्याल है कि मतलब इथेरियम और फिर बिटकॉइन, इथेरियम और जो उसके बाद बीएनबी आ जाता है, सोलाना और इस तरह के कुछ टॉप के जो प्रोजेक्ट्स हैं उनमें से ये आ जाता है। तो आपको इन पर नज़र रखनी चाहिए, बजाय इसके कि हम पे पे कॉइन और इन उनके पीछे लगते रहें और फिर पैसे गंवाते रहें। तो ये जो कॉइन है, अब देखें ये कितना बड़ा एक एसईसी ने जो है वो एक्शन लिया था, सू कर दिया, ठीक है। लेकिन प्राइस देखिए किस तरह से डाउन भी आया और अप भी फिर जो है वो चला गया, 220 से 245 तक वापस जो है वो इसका प्राइस आ चुका है। मेरा ख्याल है कि इन्फॉर्मेशन जो कि लेयर टू के मुतालिक थी वो भी आपको अच्छी लगी होगी, और बीएनबी की जो इम्पोर्टेंस है या बीएनबी इटसेल्फ है क्या, वो भी आपको ज़रूर समझ में आ गया होगा। आई होप वीडियो आपको ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि मैं और आप आपस में जुड़े रहें। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।